तो गाइस फाइनली फाइनली आज हमारे पास इतनी बड़ी गुड न्यूज़ है जिसका डर था मतलब वही हुआ। आप बोल रहे हो, तुम सोच रहे हो कि क्या हुआ, तो भाई साहब यहाँ पर SRK वर्सेस प्रभास होने वाला है। तो अभी अभी मैंने एक ऐसा न्यूज सुना ना कि सुना कि इंडिया की सबसे ज्यादा मोस्ट एक्सपेंसिव मूवी Adipurush होने वाली है। और भाई मेकर्स ने ये भी अनाउंस किया कि जो इसका ट्रेलर आने वाला है वो तीन अक्टूबर को, वो भी अयोध्या में सब फैंस के सामने, मतलब बहुत सारे हजारों लोगों के सामने इसको रिलीज किया जाएगा। भाई साहब तो यार फैन के दिलों में यार क्या ही खुशी हो गई हो। तो भाई फाइनली बॉलीवुड वालों तुम लोग अब कुछ अच्छा करो, वरना तुम लोगों का सच में अब दिन खत्म हो जाएगा। मतलब साउथ इंडियन जो मूवी है ना, साउथ इंडस्ट्री मतलब रुकने का नाम ही नहीं ले रही है भाई साहब, सच बता रहा हूँ। और भाई साहब इस बार ना मेकर्स ने ना काफी चालाकी के साथ प्रमोशन करने का तय किया। मतलब पांच अक्टूबर को दिल्ली के जो रामलीला ग्राउंड में इवेंट होता है, रावण दहन इवेंट में, उसमें चीफ गेस्ट हमारे यहाँ पर प्रभास भाई। और ये भी कहा जा रहा है कि इस बार जो रावण पे तीर चलाने वाला है वो कोई और नहीं, अपने प्रभास भाई होने वाले भाई साहब। तो ये इन सब चीजों से ना भाई, तो जितने भी फैन बेस है ना, मतलब प्रभास के बोलो, साउथ इंडस्ट्री के बोलो, और भी ज्यादा बिल्ड हो जाएंगे। और भाई साहब रिपोर्ट की माने तो इस मूवी का जो बजट होने वाला है ना भाई साहब, छह सौ से साढ़े छह सौ करोड़ के आसपास होने वाला है। क्योंकि ये भी रिपोर्ट निकल के आ रहा है कि भाई साहब प्रभास को इस मूवी का जो फीस दिया गया ना भाई, वही तो डेढ़ सौ करोड़ है भाई साहब। यार तो मतलब क्या है, देखो उस बंदे को देना चाहिए क्योंकि उस बंदे के अंदर एक्टिंग है, मतलब हर कुछ उस बंदे के अंदर। देखो अभी तक हम लोगों को पता था कि इंडिया की जो सबसे मोस्ट एक्सपेंसिव मूवी है वो टू पॉइंट ओ है रोबोट, ठीक है, जिसका बजट था पांच सौ सत्तर करोड़। लेकिन भाई साहब इस बार छह सौ साढ़े छह सौ करोड़ का बजट वाला मूवी, मतलब तुम समझ रहे हो अब इंडियन जो मूवी सिनेमा की इंडस्ट्री है ना वो धीरे धीरे अब ग्रो कर रही है। जहां पर हम लोग हॉलीवुड में देखते रहे दो हजार करोड़ की मूवी, तीन हजार करोड़ की मूवी, अब धीरे धीरे इंडियन की सिनेमा भी लाइनअप में आ रही है। और भाई एक दिल से बात करूं तो दो हज़ार तेईस जो है ना, जितने भी मूवीज लवर हैं उनके लिए काफी ज्यादा अच्छा आने वाला, क्योंकि दो हज़ार तेईस में इतनी ज्यादा अच्छी अच्छी मूवीज आ रही है। जैसे बात कर लेते हैं यहाँ पर बारह जनवरी को Adipurush मूवी आ रही, उसके ठीक दो हफ्ते बाद ही अपने मतलब SRK यानी बॉलीवुड के किंग खान की मूवी पठान आने वाली। भाई साहब तो मेरे को इस बात का थोड़ा सा डर है कि भाई साहब Adipurush कहीं पठान से टक्कर ना ले ले या पठान कहीं Adipurush से टक्कर ना, क्योंकि दोनों ही जो सेलिब्रिटी है ना वो इंडिया के मतलब सुपर स्टार में कहलाते हैं, मतलब दोनों ही का फैन बेस मतलब बाप लेवल का फैन बेस है। तो सभी मूवीज लवर यार दिल थाम के बैठे, दो हज़ार तेईस में कुछ ज्यादा फेस्टिवल्स, मूवीज के फेस्टिवल्स आने वाले, कि इतना ज्यादा खुशी होगा ना, मतलब हर महीने हम लोग को इतना ज्यादा झटका देखने को मिलेगा ना भाई साहब कि आपका दिमाग हिला के रख देगा। और फाइनली कमेंट में ये बता तुम कि कौन सी मूवी के लिए दो हज़ार तेईस में तुम काफी ज्यादा बेसब्री से इंतजार कर रहे हो और किसके लिए अभी से तुम पैसे जमा कर रहे हो कि उस मूवी को देखना है, तो कमेंट में जरूर बताना। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना और वीडियो को अभी तक देख रहे हो तो लाइक जरूर करके जाना।